Welcome direction study point. दोस्तों मैं हूं सौरभ शुक्ला और दोस्तों इस वीडियो में हम पॉलिटी का जो सीरीज अपना है चालू रखेंगे और इसमें हम सारे वैसे प्रश्न देखने वाले जो किसी न किसी एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। देखिए इससे पहले हमने आपको एक से बीस प्रश्न तक दिया था और इस वीडियो में हम आपको इक्कीस से लेकर चालीस तक प्रश्न जो दे, देने वाले हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किसी न किसी एग्जाम में बार बार रिपीट हुए क्वेश्चन है। दोस्तों का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आप चैनल पहली बार आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए पहला प्रश्न क्या है, भारत के संविधान में निम्न में से किस अनुच्छेद में शिक्षा के अधिकार की व्याख्या की गई है, यानी कि जो हमारा राइट टू एजुकेशन जिसे हम आर टी ई भी कहते हैं, तो किस अनुच्छेद में जो शिक्षा के अधिकार की व्याख्या की गई है? तो देखिए आपको याद रखना है जो हमारा अनुच्छेद इक्कीस ए है इसमें शिक्षा का अधिकार रखा गया है। देखिए इक्कीस में जो हमारा है जीने का अधिकार है, नहीं कि राइट टू लाइफ का अधिकार है, और इसी में हमने इसी में रखा गया है शिक्षा के अधिकार को। देखिए एक बात और याद रखना है, जो निजता का अधिकार है, life to right to privacy, यानी कि निजता का जो अधिकार है वो भी अनुच्छेद 21 के अंतर्गत ही रखा गया। देखिए S S C C G L में पूछा गया क्वेश्चन है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा, शिक्षा का जो अधिकार है वह अनुच्छेद 21 ए के अंतर्गत रखा है। दोस्तों वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए बाईसवां प्रश्न क्या है, समान सिविल संहिता यानी कि जो हमारा कॉमन सिविल कोड होता है का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो देखिए जो समान नागरिक संहिता जो होती है इसका वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चौवालीसवें अनुच्छेद में। देखिए जो संविधान का अनुच्छेद चौवालीस है जो कि नीति राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आता है, इसी में समान नागरिक संहिता का वर्णन किया गया है। तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो हमारा डी है करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ से एक प्रश्न और बनता है कि हमारे देश में कौन सा एकमात्र राज्य है जहाँ पर समान नागरिक संहिता लागू है? तो देखिए जो गोवा एकमात्र अभी राज्य है जहाँ पर कॉमन सिविल कोड लागू है, तो इसका अब नाम आपको याद रखना होगा। अनुच्छेद चौवालीस में जो है कॉमन सिविल कोड के बारे में, इसे हम यूनिफॉर्म सिविल कोड भी कहते हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इसे यूनिफॉर्म सिविल कोड या फिर कॉमन सिविल कोड के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर जो हमारा डी इस प्रश्न का है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। देखिए तेईसवां प्रश्न क्या है, भारत का संविधान लोकसभा के आकार को सीमित करता है जिसके तहत कितने सदस्य निर्वाचित सदस्य तथा कितने सदस्य एंग्लो इंडियन समुदाय का प्रतिनिधित्व करते हैं जिन्हें भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामांकित किया जाता है। तो देखिए आपको बताना है कि लोकसभा में कितने सदस्य का जो होता है वो एंग्लो इंडियन के होते हैं और कितने सदस्य जो होता है राष्ट्रपति के द्वारा निर्वाचित होते हैं। तो देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा, पहले कितने सदस्य निर्वाचित होते हैं लोकसभा के लिए आपको याद रखना होगा। देखिए सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। देखिए 550 सदस्य जो होते हैं लोकसभा के लिए निर्वाचित होते हैं और दो सदस्य जो होते हैं एंग्लो इंडियन के होते हैं जिन्हें राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों हाल ही में संशोधन करके जो एंग्लो इंडियन का जो सीट था दो, उसे समाप्त कर दिया गया, आपको याद रखना है। अब एंग्लो इंडियन के कोई भी सदस्य नहीं नहीं रहेंगे, केवल 550 जो सदस्य होंगे वो लोकसभा में रहेंगे। ऑप्शन नंबर जो हमारा ए है करेक्ट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का।
देखिए चौबीसवां प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संविधान की छठी अनुसूची का पालन नहीं करता जो जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित है? तो देखिए आपको याद रखना होगा, हमने एक ट्रिक बनाया था कि आपको देखिए ये याद रखना है, छठ में त्रिपुर अजोर। देखिए यहाँ से कैसे याद रहेगा आपको, देखिए जो हमारी छठी अनुसूची है इसमें क्या है, मे से हमारा हो गया मेघालय, छठी अनुसूची मेघालय आता है, त्रि से हमारा हो गया त्रिपुर से हो गया त्रिपुरा, अ से हो गया असम और जोर से हो गया मिजोरम। ये चार राज्य ऐसे जिन्हें छठी अनुसूची के अंतर्गत रखा गया जनजातीय प्रशासन में। तो हमारा इसमें क्या हो जाएगा, देखिए इसमें जो नागालैंड है, ऑप्शन बी नागालैंड जो है जनजातीय प्रशासन के अंतर्गत छठी अनुसूची में नहीं आता है। देखिए चार राज्य कौन कौन से, मेघालय, त्रिपुरा, असम और मिजोरम जो है छठी अनुसूची के अंतर्गत आते हैं, लेकिन जो नागालैंड है ये छठी अनुसूची में नहीं आता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए ये UP P, UPSC CDS exam में पूछा गया क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर जो बीस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। देखिए पच्चीसवां प्रश्न क्या है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद उनतीस निम्नलिखित में से किससे कौन सा अधिकार प्रदान करता है? देखिए आपको पता होगा जो हमारा अनुच्छेद अट्ठाईस और उनतीस है इसमें क्या रखा गया है, अल्पसंख्यक के हितों की सुरक्षा रखा गया है। क्या रखा गया है, उनतीस और तीस में, माफ़ कीजिएगा उनतीस और तीस में जो है अल्पसंख्यक के हितों की सुरक्षा का वर्णन किया गया है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, जो अनुच्छेद उनतीस है यह अल्पसंख्यक के हितों की सुरक्षा करता है। ऑप्शन नंबर जो हमारा सी है करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए छब्बीसवां प्रश्न हमारा क्या है, संविधान के अनुच्छेद, संविधान के अनुसार किस अनुच्छेद के तहत जीवन और सुरक्षा और वैयक्तिक स्वाधीनता प्रदान की गई है? किस अनुच्छेद के तहत जीवन की सुरक्षा और वैयक्तिक स्वाधीनता प्रदान की गई है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा, देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए जो अनुच्छेद इक्कीस है इसमें जीवन की सुरक्षा और वैयक्तिक स्वतंत्रता प्रदान की गई, जिसे हम राइट टू लाइफ कहते हैं। इसी के अंतर्गत निजता का अधिकार भी आता है और इसी के अंतर्गत शिक्षा का अधिकार भी इक्कीस ए में रखा गया है। तो हमारा अनुच्छेद जो इक्कीस है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा छब्बीसवें प्रश्न का। देखिए सत्ताईसवां प्रश्न हमारा क्या है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ बारह के तहत तैयार वार्षिक वित्तीय विवरण को क्या कहा जाता है? देखिए जैसे जो वार्षिक वित्तीय विवरण होता है जिसे हम एनुअल फाइनेंशियल रिपोर्ट भी कहते हैं, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहते हैं, इसे हमारा जो है बजट, सामान्य भाषा में हम इसे क्या कहते हैं, बजट के नाम से जाना जाता है, जो कि अनुच्छेद एक सौ बारह के अंतर्गत आता है। वार्षिक वित्तीय विवरण एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो होता है उसे हम बजट कहते हैं और यह अनुच्छेद एक सौ बारह के अंतर्गत आता है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर जो सी है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न हमारा क्या है, अट्ठाईसवां प्रश्न है, हमारे संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह कहता है कि सदन में वोटों की समतुल्यता की स्थिति में स्पीकर के पास अंतिम कास्टिंग मत होगा, यानी कि ऐसी स्थिति हो जाए जबकि वोट दोनों बराबर हो जाए पक्ष विपक्ष के, तो अंतिम जो निर्णय का अधिकार होता है वोटिंग का वो किसके पास होता है, स्पीकर के पास। यह किस अनुच्छेद में कहा गया आपको बताना है। तो देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद जो सौ है। यह स्पीकर के पास जो कास्टिंग मत का अधिकार देता है, तो यानी कि जो निर्णायक मत होता है वो लोकसभा का स्पीकर दे सकता है किसी भी अपने मतानुसार। तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर जो डी है करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न क्या है, उनतीसवां प्रश्न, भारत के राज्य एवं संघ शासित प्रदेशों का संविधान के किस अनुसूची में अनुसूची में उल्लेख है? भारत के संघ एवं संघ शासित प्रदेशों का उल्लेख किस अनुसूची में है? तो देखिए पहली अनुसूची में ही जो है भारत के राज्य एवं संघ शासित प्रदेशों का जो है वर्णन किया गया है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, पहली अनुसूची करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दूसरी अनुसूची में क्या है, दूसरी अनुसूची में प्रमुख पदाधिकारियों के वेतन और भत्ते रखे गए हैं। तीसरी अनुसूची में शपथ और गोपनीयता का वर्णन किया गया है। और चौथी जो अनुसूची है इसमें राज्यसभा में विभिन्न जो राज्य हैं और केंद्र शासित प्रदेश हैं वहाँ के सदस्यों का जो आवंटन है वो किया गया है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा इस प्रश्न का, ऑप्शन नंबर जो हमारा ए है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। देखिए ये प्रश्न यूपीपीएससी यानी कि प्रीलिम्स में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो जो संघ एवं राज्य एवं संघ शासित प्रदेश है इनका वर्णन पहली अनुसूची में किया गया। देखिए आपको बारहों अनुसूची फ्लो में याद होना चाहिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए तीसवां प्रश्न क्या है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 ए में निम्नलिखित में से किस अधिनियम का उल्लेख किया गया है? देखिए 21 ए में किस अधिनियम का उल्लेख किया गया है, तो सही आंसर हो जाएगा हमारा देखिए ऑप्शन नंबर ए शिक्षा का अधिकार। देखिए जो शिक्षा का अधिकार है वो अनुच्छेद 21 ए में रखा गया है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो हमारा ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। देखिए ये बीपीएससी प्रीलिम्स में पूछा गया है कि कहाँ पर पूछा गया है, बीपीएससी प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो देखिए आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए हम आपके लिए इसलिए ये प्रश्न लेकर आए हैं कि एग्जाम में किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं आपको आइडिया होना जरूरी है। इकतीसवां प्रश्न है, संसद के दो सत्रों के बीच का अधिकतम अंतराल कितना हो सकता है? यानी कि एक सत्र से दो सत्र के बीच का जो अधिकतम अंतराल कितना होना चाहिए? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी छः महीना। देखिए कम से कम जो है अंतराल छः महीना होना चाहिए संसद के सदन के बीच में। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी छः महीने के अंतराल पर संसद का सत्र जो है जरूर बुलाया जाना चाहिए। और यह प्रश्न M P P S C prelims में पूछा हुआ है। ऑप्शन नंबर जो हमारा बी है बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बत्तीसवां प्रश्न है, संसद के वर्तमान सत्र के निष्कासन को हम क्या कहते हैं? तो देखिए मान लीजिए कोई संसद का सत्र चल रहा है और उसका अगर हम उसको स्थगित करें तो उसे हम कहते हैं स्थगन कहते हैं। सही आंसर क्या हो जाएगा इसका, इसे हम कहते हैं यदि संसद के वर्तमान सत्र का निष्कासन हो तो उसे स्थगन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो हमारा सी हो जाएगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
तैंतीसवां प्रश्न है, भारतीय संसद के संबंध में विषम का पता लगाना है, यानी कि निम्नलिखित में से किसका संबंध भारतीय संसद से नहीं है। देखिए, बजट सत्र का संसद संबंध है हमारे संसद से, मानसून सत्र भी होता है, शीतकालीन सत्र भी होता है, लेकिन दोस्तों जो ग्रीष्म सत्र है आपने कभी नाम नहीं सुना होगा कि संसद का ग्रीष्मकालीन सत्र, क्योंकि हमारे देश में ग्रीष्मकालीन सत्र नहीं बुलाया जाता है, केवल बजट सत्र होता है, मानसून सत्र होता है और शीतकालीन सत्र होता है। ग्रीष्म सत्र जैसी कोई भी जो है टर्म हमारे संसद में नहीं है। तो अगर आपने बी चुना है तो आपका जवाब जो है इस प्रश्न का बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है। अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय संविधान के अंतर्गत वैधानिक सत्ता का अधिकार किसे प्राप्त होता है? देखिए, वैधानिक सत्ता का जो अधिकार है हमारे देश में किसे प्राप्त होता है? सही आंसर है, आंसर हो जाएगा संसद हमारा जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, जो वैधानिक सत्ता होती है वह संसद के हाथों में होती है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? और संसद में सदन का नेता हमारा देश का प्रधानमंत्री होता है, तो वास्तविक शक्ति जो है प्रधानमंत्री के हाथ में कह सकते हैं, या फिर अधिकतर जो हमारी शक्तियाँ होती हैं देश के संसद के हाथों में होती हैं, वैधानिक सत्ता का अधिकार संसद को प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर जो हमारा डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति का नाम बताएँ जिन्होंने 1986 में भारतीय डाकघर विधेयक के संबंध में पॉकेट वीटो का प्रयोग किया था। तो भारत के राष्ट्रपति का नाम बताना जिन्होंने 1986 में भारतीय डाकघर संशोधन विधेयक में पॉकेट वीटो का जो है प्रयोग किया था। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, 1986 में जो हमारे देश के राष्ट्रपति थे वो थे ज्ञानी जैल सिंह, और इन्होंने जो है अपने पॉकेट वीटो का प्रयोग किया था। ऑप्शन नंबर जो हमारा डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। छत्तीसवां प्रश्न देखिए क्या है, राष्ट्रपति की पॉकेट वीटो शक्ति के संदर्भ में ऐसी टिप्पणी क्यों की जाती है कि भारतीय राष्ट्रपति की जेब अमेरिकी राष्ट्रपति की तुलना में बड़ी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारतीय राष्ट्रपति की अनिश्चित अवधि के लिए बिल पर कोई कार्यवाही या तो नकार सकारात्मक या नकारात्मक न करने की जो शक्ति है। ऑप्शन नंबर जो हमारा ए इस प्रश्न का करेक्ट हो जाएगा। और देखिए ये S S C C H S L में पूछा हुआ क्वेश्चन है। सैंतीसवां प्रश्न है, अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पद रिक्त हो जाते हैं तो भारत के राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य करेगा? तो देखिए, यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पद एक साथ रिक्त हो जाते हैं तो राष्ट्रपति के पद पर जो कार्य करेगा वो करेगा सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, यानी कि जो भारत के सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश होंगे वह राष्ट्रपति के पद पर कार्य करते रहेंगे जब तक राष्ट्रपति का पद, जब तक राष्ट्रपति के पद पर चुनाव नहीं हो जाता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न का? भारत के मुख्य न्यायाधीश जो हो जाएगा, इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। देखिए अड़तीसवां प्रश्न क्या है, भारतीय संविधान के अनुसार अनुसार भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा होता है?
भारतीय संविधान के अनुसार भारत के उपराष्ट्रपति का जो चुनाव है किसके द्वारा होता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा। देखिए, जो उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है वह संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा होता है और जो उपराष्ट्रपति होते हैं वह राज्यसभा के पदेन सभापति भी होते हैं और जो राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का पद होता है वो अनुच्छेद तिरसठ के अंतर्गत रखा गया है। अनुच्छेद तिरसठ में उपराष्ट्रपति का पद रखा गया है। ऑप्शन नंबर जो हमारा इस प्रश्न का बी है करेक्ट हो जाएगा। देखिए, West Bengal public service commission का पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो आपके लिए सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। देखिए, अड़तीसवां प्रश्न हमारा क्या है? अड़तीसवां प्रश्न है कि भारतीय संविधान के अनुसार भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा होता है? देखिए, हमने बता दिया है कि संसद के दोनों सदनों द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर जो हमारा बी है सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्यों को नामित किया जाता है? तो देखिए, भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के बारह सदस्यों को नामित किया जाता है, जो कि कला, विज्ञान, साहित्य, संगीत और जो है खेल के जगत में अपना विशिष्ट योगदान दे चुके होते हैं। उन्हें जो है बारह सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। ऑप्शन नंबर जो हमारा ए इस प्रश्न का है सही जवाब हो जाएगा उनतालीसवें प्रश्न का। और आज देखिए हमारा अंतिम प्रश्न क्या है, भारतीय गणराज्य में वित्तीय आपात स्थिति किसके द्वारा घोषित की जा सकती है? तो देखिए, भारतीय गणराज्य में वित्तीय आपात स्थिति यानी कि वित्तीय आपातकाल किसके द्वारा घोषित की जा सकती है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति के द्वारा। देखिए, जो अनुच्छेद 360 है, अनुच्छेद 360 में वित्तीय आपातकाल का वर्णन है और यह राष्ट्रपति द्वारा लगाया जाता है, लेकिन अब तक भारत में कभी भी वित्तीय आपातकाल नहीं लगाया गया, तो ये भी प्रश्न आपको याद रखना है, कभी भी हमारे देश में वित्तीय आपातकाल नहीं लगाया गया है। ऑप्शन नंबर जो हमारा ए है इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। देखिए, इस वीडियो में हमने पॉलिटी के काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न देखे, तो आपको याद रखना है। और दोस्तों, जो हमारा जो लाइव क्लास होने वाला है दोस्तों, आपको याद रखना है कि आज रात नौ बजे, देखिए जो रात नौ बजे जो है आपको लाइव क्लास मिलने वाली है, जिसमें आपको जीएस और जीके के और सामान्य विज्ञान के इंपॉर्टेंट टॉपिक मिलते रहेंगे। दोस्तों, लाइव क्लास में आप जुड़ना न भूलिएगा। तो रात में नौ बजे दोस्तों वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।